C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है Part 5. चिठियों की अनूठी दुनिया प्रिष्ट 23 पत्रों की दुनिया भी अजीबो गरीब है और उसकी उपयोगिता हमेशा से बनी रही है पत्र जो काम कर सकते हैं वह संचार का आधुनिक्तम साधन नहीं कर सकता है पत्र जैसा संतोष फोन या SMS का संदेश कहां दे सकता है पत्र एक नया सिलसिला शुरू करते हैं और राजनीती, साहित्य तथा कला के क्षेत्रों में तमाम दिवाद और नई घटनाओं की जड़ भी पत्र ही होते हैं दुनिया का तमाम साहित्य, पत्रों पर केंद्रित है और मानव सब्यता के विकास में इन पत्रों ने अनूठी भूमिका निभाई है पत्रों का भाव सब जगह एक सा है भले ही उसका नाम अलग-अलग हो पत्र को उर्दू में खत, संस्कृत में पत्र कन्नड में कागद, तेलुगू में उत्तरम, जाबू और लेक तथा तमिल में कडिद कहा जाता है पत्र यादों को सहेज कर रखते हैं इसमें किसी को कोई संदेह नहीं है हर एक की अपनी पत्र लेखन कला है और हर एक के पत्रों का अपना दायरा दुनिया भर में रोज करोडों पत्र एक दूसरे को तलाशते तमाम ठिकानों तक पहुँचते हैं भारत में ही रोज साड़े चार करोड चिठियां डाक में डाली जाती हैं जो साबित करती हैं कि पत्र कितनी एहमियत रखते हैं परिश्ट 24 पंडित जवाहर लाल नहरू ने सन 1923 में सही ही कहा था कि हजारों सालों तक संचार का साधन केवल हरकारे, रनर्स या फिर तेज घोड़े रही हैं उसके बाद पही आए, पर रेलवे और तार से भारी बदलावाया तार ने रेलों से भी तेज गती से समवात पहुचाने का सिलसिला शुरू किया अब टेलिफोन, वायरलेस और आगे रडार दुनिया बदल रहा है पिछली शताबदी में पत्र लेखन ने एक कला का रूप ले लिया डाक विवस्था के सुधार के साथ पत्रों को सही दिशा देने के लिए विशेश प्रयास किये गए पत्र संस्कृती विकसित करने के लिए स्कूली पाठे क्रमों में पत्र लेखन का विशाय भी शामिल किया गया भारत में ही नहीं, दुनिया के कई देशों में ये प्रयास चले और विश्वडाक संग ने अपनी ओर से काफी प्रयास किये विश्वडाक संग की ओर से 16 वर्ष से कम आयूवर्ग के बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएं आयोजित करने का सिलसिला सन 1972 से शुरू किया गया यह सही है कि खास तोर पर बड़े शहरों और महानगरों में संचार साधनों के तेज विकास तथा अन्यकारणों से पत्रों की आवाजाही प्रभावित हुई है पर देहाती दुनिया आज भी चिठीयों से ही चल रही है फैक्स, इमेल, टेलिफोन तथा मोबाईल ने चिठीयों की तेजी को रोका है पर व्यापारिक डाग की संख्या लगातार बढ़ रही है प्रिश्ट 25 जहां तक पत्रों का सवाल है अगर आप बारिकी से उसकी तह में जाएं तो आपको ऐसा कोई नहीं मिलेगा जिसने कभी किसी को पत्र ना लिखा या ना लिखाया हो या पत्रों का बेसबरी से जिसने इंतजार न किया हो हमारे सैनिक तो पत्रों का जिस उत्सुकता से इंतजार करते हैं उसकी कोई मिसाल ही नहीं एक दौर था जब लोग पत्रों का महीनों इंतजार करते थे पर अब वह बात नहीं परिवहन साधनों के विकास ने दूरी बहुत घटा दी है पहले लोगों के लिए संचार का एकलोता साधन चिठी ही थी पर आज और भी साधन विक्सित हो चुके हैं आज देश में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अपने पुर्खों की चिठीों को सहेज कर और संजो कर विरासत के रूप में रखे हुए हो या फिर बड़े-बड़े लेखक, पत्रकारों, उद्यमी, कवी, प्रशासक, सन्यासी या किसान इनकी पत्र रचनाएं अपने आप में अनुसंधान का विशाय है अगर आज जैसे संचार साधन होते तो पंडित नहरू अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को फोन करते पर तब पिता के पत्र पुत्री के नाम नहीं लिखे जाते जो देश के करोडों लोगों को प्रेड़ना देते हैं पत्रों को तो आप सहेज कर रख लेते हैं पर SMS संदेशों को आप जल्दी ही भूल जाते हैं कितने संदेशों को आप सहेज कर रख सकते हैं तमाम महान हस्तियों की तो सबसे बड़ी यादगार या धरोहर उनके द्वारा लिखे गए पत्र ही हैं भारत में इस श्रेणी में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को सबसे आगे रखा जा सकता है दुनिया के तमाम संग्रहाले जानी मानी हस्तियों के पत्रों का अनुठा संकलन भी हैं तमाम पत्र, देश, काल और समाज को जानने समझने का असली पैमाना हैं भारत में आजादी के पहले महा संग्राम के दिनों में जो कुछ अंग्रेज अफसरों ने अपने परिवार जनों को पत्र में लिखे वे आगे चलकर बहुत महत्तों की पुस्तक तक बन गए इन पत्रों ने साबित किया कि यह संग्राम कितनी जमीनी मजबूती के लिए हुआ था महात्मा गांधी के पास दुनिया भर से तमाम पत्र केवल महात्मा गांधी इंडिया लिखे आते थे और वे जहां भी रहते थे वहां तक पहुँच जाते थे आजादे के आंदूलन की कई अन्य दिगज हस्तियों के साथ भी ऐसा ही था गांधी जी के पास देश दुनिया से बड़ी संख्या में पत्र पहुँचते थे पर पत्रों का जवाब देने के मामले में उनका कोई जोड नहीं था कहा जाता है कि जैसे ही उन्हें पत्र मिलता था उसी समय वे उसका जवाब भी लिखते दे थे अपने हाथों से ही ज्यादा तर पत्रों का जवाब देते थे जब लिखते लिखते उनका दाहिना हाथ दर्द करने लगता था तो वे बाय हाथ से लिखने में जुड़ जाती थे महात्मा गांधी ही नहीं आंदोलन के तमाम नायकों के पत्र गाउं गाउं में मिल जाते हैं पत्र भेजने वाले लोग उन पत्रों को किसी प्रश्रस्ती पत्र से कम नहीं मानते हैं और कई लोगों ने तो उन पत्रों को फ्रेम करा कर रख लिया है यह है पत्रों का जादू यही नहीं पत्रों के आधार पर ही कई भाशाओं में जाने कितनी किताबें लिखी जा चुकी वास्तव में पत्र किसी दस्तावेज से कम नहीं है पंत के 200 पत्र बच्चन के नाम और निराला के पत्र हमको लिख्यो है कहा तथा पत्रों के आइने में दयानंद सरस्वती समेत कई पुस्तकें आपको मिल जाएंगी कहा जाता है कि प्रेमचंद खास तौर पर नए लेखकों को बहुत प्रेरख जवाब देते थे तथा पत्रों के जवाब में ते बहुत मुस्तैद रहते थे इसी प्रकार नेहरू और गांधी के लिखे गए रविंद्रनाथ टैगौर के पत्र भी बहुत प्रेरख है महात्मा और कवी के नाम से महात्मा गांधी और रवींद्रनाथ टैगौर के बीच सन 1915 से 1941 के बीच के पत्राचार का संग्रह प्रकाशित हुआ है जिसमें बहुत से नए तत्यों और उनकी मनोदशा का लेखा जोखा मिलता है पत्र विवहार की परंपरा भारत में बहुत पुरानी है पर इसका असली विकास आजादी के बाद ही हुआ है तमाम सरकारी विभागों की तुलना में सबसे ज्यादा गुडविल्डाक विभाग की ही है प्रिष्ट 27 इसकी एक खास वज़य यह भी है कि यह लोगों को जोड़ने का काम करता है घर घर तक इसकी पहुँच है संचार के तमाम उन्नत साधनों के बाद भी चिठी पत्री की हैसियत बरकरार है शहरी इलाकों में आली शान हवेलिया हूं या फिर जोपर पटियों में रह रहे लोग दुरगम जंगलों से घिरे गाउं हूं या फिर बर्फबारी के बीच जी रहे पहाडों के लोग समुद्रतट पर रह रहे मचवारे हूं या फिर रेगिस्तान की ढाणियों में रह रहे लोग आज भी खतों का ही सबसे अधिक बेसबरी से इंतजार होता है एक दो नहीं करोडों लोग खतों और अन्य सेवाओं के लिए रोज भारती डाग घरों के दरवाजों तक पहुँचते हैं और इसकी बहु आयामी भूमि का नजर आ रही है दूर देहात में लाखों गरीब घरों में चूले मनी ओडर अर्थ्विवस्था से ही चलते हैं गाओं या गरीब बस्तियों में चिठी या मनी ओडर लेकर पहुँचने वाला डाकिया देव दूद के रूप में देखा जाता है अरविंद कुमार सिंह प्रश्ण अभ्यास पाट से एक, पत्र जैसा संतोष, फोन या SMS का संदेश क्यों नहीं दे सकता दो, पत्र को खत, कागद, उत्तरम, जाबू, लेक, कडिद, पाती, चिठी, इत्यादी कहा जाता है इन शब्दों से संबंधित भाशाओं के नाम बताईए तीन, पत्र लिखन की कला के विकास के लिए क्या-क्या प्रयास हुए, लिखिए चार, पत्र धरोहर हो सकते हैं, लेकिन SMS क्यों नहीं? तर्क सहित अपना विचार लिखिए पाँच, क्या चिठियों की जगह कभी fax, email, telephone, तथा mobile ले सकते हैं? पाँट से आगे एक, किसी के लिए बिना टिकट, सादे लिफाफे पर सही पता लिखकर, पत्र बैरंग भेजने पर कौन सी कठनाई आ सकती है? पता कीचिए प्रिष्ट 28 दो, पिन कोड भी संख्याओं में लिखा गया एक पता है, कैसे? तीन, ऐसा क्यों होता था कि महात्मा गांधी को दुनिया भर से पत्र महात्मा गांधी इंडिया पता लिखकर आते थे? अनुमान और कल्पना एक, रामधारी सिंग दिनकर की कविता, भगवान के डाकिये आपकी पाठ्य पुस्तक में है, उसके आधार पर पक्षी और बादल को डाकिये की भाति मान कर अपनी कल्पना से लेख लिखिए 2. संस्कृत साहित्य के महाकवी कालिदास ने बादल को संदेश वाहक बना कर मेगदूत नाम का काव्य लिखा है, मेगदूत के विशय में जानकारी प्राप्त कीजिए पक्षी को संदेश वाहक बना कर अनेक कविताएं एवं गीत लिखे गए हैं एक गीत है जा जारे कागा विदेशवा मेरे पिया से कहियो संदेशवा इस तरह के तीन गीतों का संग्रह कीजिए प्रशिक्षित पक्षी के गले में पत्र बांध कर निर्धारित स्थान तक पत्र भेजने का उल्लीक मिलता है माननीचे आपको एक पक्षी को संदेश वाहक बना कर पत्र भेजना हो तो आप वह पत्र किसे भेजना चाहेंगे और उसमें क्या लिखना चाहेंगे चार, केवल पढ़ने के लिए दी गई रामदरश मिश्र की कविता, चिठियां को ध्यान पूर्वक पढ़िये और विचार कीजिए कि क्या यह कविता केवल लेटर बॉक्स में पढ़ी, निर्धारित पते पर जाने के लिए तयार चिठियों के बारे में है, या रेल के डिब उत्तीर्ण होकर विद्यार्थी अनेक शेत्रों में चले जाते हैं, अपनी कल्पना को पंक लगाईए और मुक्त मन से इस विशय में विचार विमर्ष कीजिए, भाशा की बात एक, किसी प्रयोजन विशेश से सम्बंधित शब्दों के साथ पत्र शब्द जोड़ने से कुछ नए शब्द बनते हैं, जैसे प्रशस्ति पत्र, समाचार पत्र, आप भी पत्र के योग से बनने वाले दस शब्द लिखिए, प्रिष्ट उन्टीस दो, व्यापारिक शब्द व्यापार के साथ एक प्रत्य के योग से बना है, एक प्रत्य के योग से बनने वाले शब्दों को अपनी पाठ्य पुस्तक से खोज कर लिखिए तीन, दो स्वरों के मेल से होने वाले परिवर्तन को स्वर संधी कहते हैं, जैसे रवींद्र बराबर रवी, धन, इंद्र, इस संधी में इ, धन, इ, बराबर, इ हुई है, इसे दीर्ग संधी कहते हैं, दीर्ग स्वर संधी के और उदाहरन खोच कर लिखिए, मुखे से स्वर संधियां चार प्रकार की मानी गई हैं दीर्ग, गुण, वृध्धि और यन रिस्व या दीर्ग आ, ई, उ के बाद रिस्व या दीर्ग आ, ई, उ, आ आए तो ये आपस में मिलकर क्रमशह दीर्ग आ, ई, उ हो जाते हैं इसी कारण इस संधि को दीर्ग संधि कहते हैं, जैसे संग्रह, धन, आले, बराबर संग्रहाले, महा, धन, आत्मा, बराबर महात्मा, इस प्रकार के कम से कम दस उदाहरण खोच कर लिखिए और अपनी शिक्ष का शिक्षक को दिखाईए शब्दार्थ, अजीबो गरीब, अनोखा, SMS, लगु संधेश सेवा, सिल्सिला, आरंभ होना, रास्ता खुलना, अहमियत, महत्व, हरकारा, दूत, डाकिया, संधेश पहुचाने वाला, आवा जाही, आना जाना, तह, गहराई, प्रशस्ती पत्र, प्रशंसा पत्र, मुस्त ततपर, दस्तावेज, प्रमाण संबंधी कागजात, प्रमाण पत्र, गुडविल, सुनाम, अच्छी चवी, हैसियत, दर्जा, आलिशान, शानदार, धानी, अस्थाई निवास, कच्चे मकानों की बस्ती, जो गाउं से कुछ दूर बनी हुँ, अभी आप सुन रहे थे, पार्ट पांच, चिठियों की अनूठी दुनिया, प्रस्तुती, C-I-E-T-N-C-E-R-T, नई दिल्ली, भारत